हमने कई लोगों के बाहों पर निशान देखा होगा। ये निशान जीवन भर रहता है, लेकिन ये क्या है? मैंने ऐसे निशान वाले बहुत से लोगों को देखा है। ये क्या है? इसकी वजह बीसवीं सदी में बहुत पहले घटी एक घटना है। चेचक। चेचक एक विषाणुजनित संक्रामक रोग है जो अत्यधिक संक्रामक होता है और शरीर पर छाले छोड़ जाता है। ये कोरोना वायरस के समान है। याद है कि कैसे इसने तेजी से सभी को संक्रमित कर दिया था? चेचक भी दुनिया भर में फैल गया था, जिससे आपके शरीर में फफोले पड़ जाते थे। दस में से तीन लोगों की वायरस से मौत हो जाती थी, जबकि अन्य लोग विकृत हो जाते थे। दुनिया वास्तव में बीसवीं सदी में चेचक के प्रकोप से जूझ रही थी। वैज्ञानिकों ने पाया कि चेचक Variola नामक वायरस के कारण होता है। व्यापक शोध करने के बाद वैज्ञानिकों ने इसे रोकने का एक तरीका ढूंढ लिया। जैसे कि आप सभी जानते हैं, चेचक Variola नामक वायरस के कारण होता है। Variola virus की जगह वैज्ञानिकों ने वैक्सीनिया वायरस लिया। शोध के बाद smallpox से बचाव के लिए antibodies बनाने के लिए कमजोर वैक्सीनिया वायरस को लोगों में इंजेक्ट किया गया। 1960 के दशक के उत्तरार्ध के बीच WHO ने चेचक के खिलाफ विश्वव्यापी टीकाकरण शुरू किया। 1990 के आसपास इसे पूरी तरह खत्म कर दिया गया। तब चेचक का पूर्ण उन्मूलन हो गया था। बहुत खूब। लेकिन वैक्सीन कैसे लगाई जाती थी, मैं समझाता हूँ। आप सभी को कोविड वैक्सीन और जब बच्चे पैदा होते हैं तो पोलियो वैक्सीन लगाया जाता है, ये पता है। ये भी आप जानते हैं कि त्वचा कई परतों से बनी होती है। अधिकांश टीकों को एक सुई की नोक का उपयोग करके इंजेक्ट किया जाता है जो त्वचा की परतों से होकर गुजरती है। इस तरह हमारा शरीर कोविड से बचाव कर सका, लेकिन चेचक के टीके का मामला बिल्कुल अलग था। यहाँ बताया गया है कि चेचक का टीका कैसे काम करता है। बहुत मोटी सुई का उपयोग किया जाता था। ये एक विशेष द्विभाजित दो शूल वाली सुई थी। उस सुई से वे केवल त्वचा की ऊपरी परत को छेदते थे।
वे त्वचा के अंदर गहराई तक प्रवेश नहीं करते थे। वे त्वचा में कई छेद कर देते थे। ये बहुत दर्दनाक होता था और हाथ में दर्द पैदा करता था। एक बार टीका लगाने के बाद शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत हो जाती थी, लेकिन ये दर्दनाक था। अब निशान का क्या? इसके बाद ये मवाद से भरे छाले में बदल जाता था। कुछ लोग रक्तस्राव रोकने के लिए बैंडेड लगाते थे। अंततः ये ठीक हो जाता था और ऐसा निशान छोड़ जाता था जो जीवन भर बना रहता था। पुराने दिनों में ऐसा होता था। आजकल जब भी आप कहीं जाते हैं तो आपको अपना कोरोना टीकाकरण प्रमाण पत्र दिखाना पड़ता है। यहाँ तक कि नौकरी के लिए, इंटरव्यू के लिए भी टीकाकरण प्रमाण पत्र दिखाना होता है। लेकिन पुराने ज़माने में जब चेचक का प्रकोप फैला हुआ था, नौकरी पाने, जहाज से यात्रा करने आदि के लिए आपको ये साबित करना होता था कि आपको टीका लगाया जा चुका है। प्रमाण पत्रों को आसानी से जाली बनाया जा सकता है। इस कारण लोगों को अपनी बाहों पर निशान दिखाना पड़ता था। जिनके पास निशान नहीं होता था उन्हें यात्रा की इजाज़त नहीं दी जाती थी और वापस भेज दिया जाता था। यहाँ तक कि स्कूलों और कॉलेजों में भी केवल टीकाकरण वाले छात्रों को ही प्रवेश दिया जाता था। अब चेचक पूरी तरह से खत्म हो गया है। हालांकि भविष्य में किसी भी प्रकोप से निपटने के लिए चेचक का टीका अभी भी संग्रहित है। एक सौ चौरानवे देशों ने चेचक के टीके का भंडारण कर रखा है। तो इस तरह खत्म हुआ जानलेवा virus.